ये हो गया आपका एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच। So hello guys and welcome to my channel friends, मैं हूं सचिन शुक्ला और आप देख रहे हैं A2zpractical। So friends, आज का जो एक्सपेरिमेंट है वो basically physics twelfth activity number two perform करने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, आज हम फाइंड आउट करने वाले हैं एक्टिविटी नंबर टू और जिसका नाम है to determine the length of the second pendulum. और ये बहुत ही ईजी एक्टिविटी है, ठीक है। और इस एक्टिविटी करने के लिए आपको चार से पाँच मार्क्स मिलते हैं। और फ्रेंड्स, ये फिजिक्स के one of the easiest experiment में से एक है जो एक्टिविटी नंबर टू है। तो फ्रेंड्स, इस प्रैक्टिकल चैनल पर, इस A2zpracticals पे आपको फिजिक्स केमिस्ट्री से रिलेटेड सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे। मैंने इलेवन मैंने इलेवन ट्वेल्थ के पूरे प्रैक्टिकल्स उस पर शूट किए, आप जाइए उसको चेकआउट कीजिए। अगर तो अगर आपको अच्छा लगा तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर करें। तो चलो मैं आपका activity number two, that is length of the second pendulum, find out करके दिखाता हूँ। और ये बहुत ही ईजी एक्सपेरिमेंट है।
ये है आपका activity number two second pendulum. इसमें क्या करना है, हमें डिटरमाइन करना length of the second pendulum, जो कि मैंने आपको दिखाया कैसे करते हैं। ये पहले एट इक्विलिब्रियम पोजीशन या रेस्ट पोजीशन पे होता है। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसको हल्का सा पीछे लेता हूँ एक्सट्रीम पोजीशन, उसके बाद ये मीन पोजीशन पे आता है, मतलब एक ऑसिलेशन कंप्लीट करता है और उसके लिए ट्वेंटी ऑसिलेशन कंप्लीट करने तो कितना टाइम लगता है वो हमें नोट करना रहता है। रेडियस ऑफ the
ये, ये आपका है वर्नियर स्केल। अब ये बॉब है, तो इस एक्सपेरिमेंट में आपको क्या करना है कि बॉब का ना आपको रेडियस डिटरमाइन करना है, ठीक है। सो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, तो इस बॉब को ना इसके इस दोनों जो सब्सटेंसेस दिख रहे हैं इसको इसके अंदर क्या करना रहेगा, इंट्रोड्यूस करना रहेगा, ठीक। मैं इसको क्या करूँगा, इसको यहाँ पे क्या करूँगा, अंदर के साइड फिल कर दूँगा, ठीक है। सो इसका रेडियस डिटरमाइन अगर आपको नहीं करने आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, तो मैंने इलेवंथ के प्लेलिस्ट में इसके सारे डिटेल्स वीडियो बनाए हैं वर्नियर स्केल के, ठीक है। आप जाइए उसको चेकआउट कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे। आपको कैसे करना है वो भी आपको पता चल जाएगा। और, और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ फ्रेंड प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसको यूज़ कैसे करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, इस स्केल पे आपको ना कुछ ना कुछ रीडिंग दिख रही होगी। आपका मेन स्केल होता है और आपका वर्नियर स्केल होता है, ठीक है। सो ये वर्नियर स्केल जिस लाइन को कोइंसिडेंट कोइंसिडेंट करेगी ना पहले, ये मतलब ये आपका वर्नियर स्केल है तो इसमें टेन डिवीजन होते हैं, वन टू थ्री फोर। इसका जो लिस्ट काउंट होता है वो जीरो पॉइंट जीरो वन होता है, ठीक है, वर्नियर स्केल का। तो इसकी जो पहली लाइन होती है वो जिसको भी टच करेगी ना यहाँ पे, वो वो आपकी वैल्यू लेनी रहेगी। यहाँ पे जो मेरी पहली वाली वर्नियर स्केल की लाइन है वो किसको टच कर रही है, that is touch कर रही है ये वन पॉइंट नाइन पे, that is to के नज़दीक है वो। जीरो वाली जो लाइन है वर्नियर स्केल की वो कहाँ पे टच कर रही है, two point one point nine पे, ठीक है। सो वन पॉइंट नाइन ये हो गया। प्लस अब आपको देखना है कि जो आपका वर्नियर स्केल है वो मेन स्केल पे कहाँ कोइंसिडेंट हो रहा है। मतलब ये जो वर्नियर स्केल है ना वो मेन स्केल पे किसी न किसी रीडिंग पे ना ऐसे कोइंसिडेंट होगा। कैसे होगा, ऐसे कोइंसिडेंट होगा। तो मेरी जो यहाँ पे रीडिंग है जो कोइंसिडेंट हो रही है फिलहाल वो है मेन वर्नियर स्केल की जो सिक्स वाली रीडिंग है ना, वो मेन स्केल को क्या करिए, कॉन्स्टेंट करिए, तो हमारी जो वर्नियर स्केल की रीडिंग आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी। तो आपको zero point zero one multiply by six करना है तो आपको मिल जाएगा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है, ये मिल जाएगा। और आपको 1.9 में 0.06 को क्या करना है, बस ऐड करना है, तो आपको क्या मिल जाएगा, रेडियस ऑफ the Bob. क्या मिल जाए आपको, क्या मिल जाएगा आपको, रेडियस ऑफ the. यहाँ पे आप देख रहे होंगे रेडियस ऑफ the Bob, ठीक है। ये बहुत पहले मैंने कैलकुलेट किया था, लेकिन एज it is मैं आपको करके दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको जरा भी गलती ना हो। मैं यहाँ पे बाद में रफ करके लिख दूंगा।
जो कि मैंने बताया कि मुझे वर्नियर स्केल पे जो जीरो टच कर रही थी, कहाँ पे टच कर रही थी, 1.9 पे, ठीक है। और वर्नियर स्केल की जो लिस्ट काउंट होती है वो कितने होते हैं, 0.01। तो वर्नियर स्केल की जो मुझे रीडिंग मिली थी वो कितनी मिली थी, 6, ठीक है। 6 वाला कॉन्सिडेंट कर रहा था, आपने देखा था। सो now इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिल जाएगा 0.06। अब इसको क्या करना रहेगा, दोनों को ऐड करना रहता है, मतलब 1.6 प्लस 0.06, ठीक है। ये कितना मिल जाएगा आपको, 1.96।
अभी हमें क्या निकालना है, रेडियस ऑफ the Bob. तो ये जितना भी रहेगा उसको डिवाइडेड बाय कितना करना रहेगा, 2, तो आपको मिल जाएगा रेडियस ऑफ बॉब। तो that is 1.96 divided by 2, तो ये कितना हो जाएगा वन।
फ्रेंड्स, आपको रेडियस ऑफ the Bob कितना मिल जाएगा, zero point zero nine eight, zero point, sorry, zero point nine eight.
ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के लिए आपको एक थ्रेड लगेगा, ठीक है। सो मैं लगभग, अ, एक 100 सेंटीमीटर का थ्रेड लिया हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये 100 सेंटीमीटर का थ्रेड लिया हूँ क्योंकि मुझे जो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करनी है वो लेंथ वाइज परफॉर्म करनी है, that is 80, 90 और 100। इसके लिए फ्रेंड्स एक पास एक बॉब है, ठीक है। ये बॉब का हमें रेडियस भी फाइंड आउट करना है, मैं आपको बताऊंगा कैसे इसका रेडियस फाइंड आउट करते हैं। और ये आपको क्या लगने वाला है, एक स्टैंड लगने वाला है। ये है मेरे पास एक स्टैंड, ये मेरे पास एक मैं, अ, जो हमारा थ्रेड है, जो रस्सी है, उसको मैं इस पर, अ, मतलब, अ, स्टिक करने वाला हूँ ताकि इसका सपोर्ट मिल जाए आपको।
तो जो ये रबर कॉक है,
पहले आपको लेंथ लेना है, पास स्केल है तो स्केल से मैं क्या करूँगा, 100 सेंटीमीटर का एक, मैं यहाँ पे 100 सेंटीमीटर का एक, अ, थ्रेड ले लूँगा, ठीक है। आप ये फिलहाल 100 सेंटीमीटर देख रहे होंगे, ये लगभग यहाँ से लेके यहाँ तक का क्या है, पूरा 100 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब इसको मैं क्या करूँगा, ये मुझे पता चल गया ये 100 सेंटीमीटर है, तो मैं यहाँ पे, अ, ये जो मेरा इसमें मैं यहाँ पे इसको अटैच कर दूंगा।
तो जो ये रबर कॉक है,
सो पहला मुझे बेसिकली 80 पे करना है, तो मैं वहाँ पे 80 और 90 और ये सारी चीज़ें क्या करते रहूँगा, चेंज करते रहूँगा। पे क्या करूँगा, मैंने 80 सेंटीमीटर का ले लिया, आपको लेंथ दिखा दिया। मैं बॉब को क्या करूँगा, यहाँ पे थ्रेड आउट कर दूंगा, ठीक है, बांध दूंगा अच्छे से, ठीक है। आप देख रहे होंगे वीडियो में, मैं इसको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे बांध। ये मेरा पूरा टोटल 80 सेंटीमीटर है। तो 80 सेंटीमीटर आपका कहाँ से कहाँ तक होना चाहिए पता है, ये जो यहाँ पे आपकी डिस्टेंस दिख रही है, यहाँ से लेके, यहाँ से लेके आपका इस बॉब तक की जो दूरी है, ठीक है, बॉब का लगभग आधा हिस्सा, ठीक है, ये आपकी दूरी कितनी होनी चाहिए, 80 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। अब मैं इसको क्या करूँगा, इस पर अटैच कर दूंगा।
अभी आपको क्या करना है, आपको ये बॉब दिख रहा होगा नीचे वाला हिस्सा, ठीक है, आपको ये नीचे वाला हिस्सा बॉब दिख रहा होगा। मैं इसको जूम कर लेता हूँ कैमरे को, ठीक है। आप, आपको बॉब से मतलब आधा बॉब लेना रहेगा और ये यहाँ पे जहाँ पे कनेक्ट रहेगा वहाँ तक की दूरी आपको क्या करनी रहेगी, मेज़र करनी रहेगी। तो ये कितना होना चाहिए, 80 सेंटीमीटर, ठीक है। मेरा थोड़ा ज़्यादा आ रहा है तो मैं थोड़ा सा इसको और भी खींच लेता हूँ ऊपर के साइड, चेक कर लेता हूँ ये मेरी 80 सेंटीमीटर है क्या, ठीक है। सो फिलहाल ये मेरा 80 सेंटीमीटर हो चुका है, ठीक। आपको क्या याद रखना पड़ेगा कि आपको यहाँ से लेके, ठीक है, और बॉब के आज जो बॉब होता है उसकी आधी जो दूरी होती है वो लगभग कितनी होनी चाहिए, 80 सेंटीमीटर होनी चाहिए। अब 80 सेंटी-, 80 सेंटीमीटर आपको लेंथ लेके यहाँ पे देखना क्या है कि आपको क्या देखना है कि, अ, 20 ऑसिलेशन कंप्लीट होने के लिए कितना टाइम आपको लगता है, ठीक है। 30 सेकेंड लगते हैं, 40 सेकेंड लगते हैं, वो आपको मेजर करना है। तो 20 ऑसिलेशन कैसे आपको देखना है, देखो ये मान लो ये बॉब है, ये एट रेस्ट पोजीशन पे, अगर आप इसको यहाँ से अगर ऐसा छोड़ते हो, अगर ऐसा छोड़ते हो तो ये यहाँ पे जाएगा, फिर यहाँ पे आएगा तो एक होगा, फिर यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे आएगा दो होगा, फिर यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे आएगा तीन होगा, फिर यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे आएगा चार होगा। मतलब ये 20 ऑसिलेशन, मतलब ऐसे 20 ऑसिलेशन कंप्लीट होने के लिए कितना टाइम लग रहा है ये मैं स्टॉप वॉच में क्या करूँगा, कैलकुलेट करूँगा। सो पहले आपको मैं बॉब को कहाँ, कहाँ रख दूंगा, एट रेस्ट पोजीशन पे, ठीक है। अब मैं, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको बॉब को लेना है और या अब मैं हल्का सा इस एक्विलिब्रियम पोजीशन को क्या करूंगा, डिस्प्लेस करूंगा। तो अगर आपको इंग्लिश में नहीं समझ में आ रही है तो मैं आपको हिंदी में भी बता देता हूँ। मतलब ये बेसिकली रेस्ट पे है, तो मैं इसके रेस्ट को क्या कर रहा हूँ, मतलब इस पोजीशन को ना डिस्प्लेस करूंगा, मतलब यहाँ से हटाऊंगा। तो जैसे मैं यहाँ लेकर आऊँगा और छोड़ूंगा ना, तो ये यहाँ मूव होगा और यहाँ पे आएगा ना तभी एक होगा, फिर यहाँ से यहाँ आएगा तब दो होगा, ठीक है। तो 20 ऐसा होने में कितना टाइम लगता है उसको मुझे नोट डाउन करना रहेगा। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए ये पहला मैं यहाँ पे लेता हूँ और इसको यहाँ पे छोड़ देता हूँ। सो ये हो गया आपका एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ, ये नौ, ये दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और ये बीस, ठीक है। तो आप देख रहे हैं तो 20 ऑसिलेशन कंप्लीट होने के लिए लगभग इसको जो टाइमिंग लगी है वो कितने लगी, 35 सेकेंड, 36 सेकेंड कितना लगा है आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, इसको लगा है लगभग 36 सेकेंड। तो ये आपका हो जाएगा टी वन। ये क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका टी वन। तो टी टू कैसे निकालना है, टी टू देखो कैसे निकालोगे। मैं वापस से स्टॉप वॉच को जीरो पे सेट करूंगा, वापस से बॉब को पकड़ूंगा और वापस से जो, अ, रेस्ट पोजीशन पे जो इक्विलिब्रियम पे इसको वापस से डिस्प्लेस करूंगा और वापस से 20 ऑसिलेशन क्या करूंगा, काउंट करूंगा, ठीक। एक, दो, तीन, चार, ये 19 और ये कितना हो गया 20, ठीक है। सो लगभग ये 37 आया है यहाँ पे। सो आपको क्या करना रहता है बेसिकली कि आपको 80 सेंटीमीटर का एक लेंथ लेना है, लगभग यहाँ से लेके आधे बॉब तक की जो दूरी होगी 80 सेंटीमीटर, और 20 ऑसिलेशन में कितना ये ऑसिलेट करता है उसको क्या करना है, आपको मेजर करना है, ठीक है। जितना भी टाइमिंग आएगा that is जो टी वन और टी टू हो जाएगा, आप उसका मीन निकाल सकते हैं।
अब मैं क्या
करूंगा एक 90 के लिए निकालूंगा और 100 के लिए फ्रेंड्स मैं नहीं निकालूंगा क्योंकि आपको मैं बता दे रहा हूँ 90 के लिए कैसे करना है, ठीक है। वापस से बॉब से लेके इसकी दूरी मुझे कितनी रखनी है, 90 रखनी है, ठीक है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इस थ्रेड को थोड़ा सा और नीचे करूँगा, ठीक है फ्रेंड। अभी कितना हो गया मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ, ये 90 सेंटीमीटर है क्या, ठीक है। तो ये बेसिकली एग्जैक्ट ये 90 सेंटीमीटर है, ठीक है। सो अब मैं 90 सेंटीमीटर जो हमारा लेंथ है उसके लिए निकालता हूँ कि कितना आता है, ठीक है, टी वन और टी टू की वैल्यू, ठीक है। तो आपको क्या करना रहेगा, वापस से बॉब को पकड़ना होगा, ठीक है, और बॉब को क्या करना रहेगा, हल्का सा यहाँ लाना रहेगा रेस्ट पोजीशन से, और जैसे आप इसको छोड़ेंगे तो बॉब यहाँ से जाके जैसे यहाँ पे आएगा ये आपका एक ऑसिलेशन हो जाएगा। तो आपको 20 लेना रहेगा और आपको स्टॉप वॉच भी क्या करना रहेगा, स्टार्ट करना रहेगा। तो मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ पे स्टॉप वॉच। ये आया एक, ये दो, ये 19 और ये कितना हो गया 20।
मतलब ठीक है,
तो फ्रेंड्स मैंने इसको देखा तो ये 40 पे था। फिर इसमें एक चीज़ देखा होगा कि जब मैं पहले लेंथ 80 लिया था तो मेरा जो टाइम और ऑसिलेशन था वो कितना आ रहा था, 6 और 37 आ रहा था टी वन और टी टू की वैल्यू।
थर्टी
लेकिन वही जब मैंने लेंथ क्या कर दी, बढ़ा दी, तो आपने देखा, आपने देखा होगा कि जो नंबर ऑफ ऑसिलेशन से 20 कंप्लीट करने के लिए मुझे 40 सेकेंड लग रहे थे, और टी और, अ, टी वन की वैल्यू 40 आ रही थी और टी टू की वैल्यू जो आ रही थी वो लगभग 39 आ रही थी। तो यहाँ पे क्या पता चलता है हमें कि अगर आप ऑसिलेशन करा रहे हैं तो अगर आप लेंथ बढ़ाते हो तो बेसिकली क्या होता है, जो हमारा, अ, टाइम होता है वो टाइम भी हमारा क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। जैसे 80 के लिए आप देख रहे हैं कि हमें थोड़ी मिनिमम टाइम पे 20 ऑसिलेशन कंप्लीट हो जा रहे हैं, लेकिन जब आप वही 90 कर दे रहे हो तो थोड़े से क्या हो रहे हैं आपके टाइम ऑसिलेशन बढ़ जा रहे हैं, ठीक है, 40 सेकंड आ रहा है। और वही जब 100 के लिए करेंगे, मैंने 100 के लिए किया हुआ है, 43 सेकंड में कंप्लीट होता है 20 ऑसिलेशन, ठीक है।
लगभग
सो, अ, ये बहुत ईजी एक्सपेरिमेंट है, आपको बस क्या याद रखना है कि अगर आप लेंथ बढ़ाओगे तो आपका टाइमिंग भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा 20 ऑसिलेशन कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। सो चलो मैं आपको फटाफट कैलकुलेशन और ग्राफ वाली चीज़ें यहाँ पे फटाफट बता देता हूँ।
नाउ अभी मैंने क्या किया था यहाँ पे ऑब्जर्वेशन, तीन ऑब्जर्वेशन यहाँ पे गिवन है। मैंने 80 के लिए किया था तो मुझे जो टाइमिंग मिली थी वो लगभग मुझे पहले का जो मिला था 36, और जब मैंने टू, टी टू के लिए निकाला तो मुझे मिला 39। लेकिन जब वही मैंने लेंथ बढ़ा दी, जब मैंने 90 सेंटीमीटर लेंथ ले ली तो मुझे पहले के लिए जो टाइम मिला था वो 40 मिला था और दूसरे के लिए कितना मिला था 39। फिर मैंने लेंथ और इंक्रीज़ किया तो मुझे टाइम और, और ज़्यादा मिल गई और टी वन फोर्टी टू मिली थी और टी थ्री कितना मिली, टी, टी टू कितना मिली थी 43। मतलब आप देख रहे हैं कि अगर आप लेंथ बढ़ाते हो तो टाइमिंग भी क्या होती है, इंक्रीज होती है 20 ऑसिलेशन कंप्लीट करने में, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद ये है लेंथ ऑफ the pendulum. तो, एल is equals to क्या है, small L plus small R. तो आपको पता है कि आपका स्मॉल एल क्या है, स्मॉल एल क्या है, ये आपका स्मॉल है 80 सेंटीमीटर, ठीक है, जो मैंने लेंथ लिया, और स्मॉल are क्या है 0.98। तो आपको क्या करना है, 80 प्लस 80 प्लस 0.98 करना है, ठीक है। आपको मिल जाएगा 80.98, कितना मिल जाएगा आपको 80.98। सेम मैंने 90 के लिए किया था तो मुझे मिल जाएगा नाइन्टी प्लस नाइन एट, और लास्ट मैंने 100 के लिए किया था तो मुझे कितना मिल जाएगा hundred plus hundred point ninety eight, sorry. अब आपको मीन निकालना है टाइम का, तो मीन कैसे निकालोगे, 36 प्लस 37 करना है, ठीक है। सेम सबको आपको ऐसे ही करना है, दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड करना है, तो आपको जो पहली वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पे मिल जाएगी 36.5, 39.5 और 42.5। अब आपको क्या करना है, टी निकालना है, तो T is equal to small T by twenty, ठीक है। तो स्मॉल टी ये आपका, और, और इसको क्या करना है आपको 20 से डिवाइड करना है, तो, तो मैं क्या कर दूंगा 36.5 डिवाइडेड बाय 20, तो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा 1.82, इसके लिए मुझे मिल जाएगा 1.97 और इसके लिए मुझे मिल जाएगा 2.12, ठीक है। क्या मिल जाएगा यहाँ पे 2.12, ठीक है। अब, अब आपको क्या निकालना है, एल अपॉन टी स्क्वायर, ठीक है। तो आप एल अपॉन टी स्क्वायर कैसे निकालोगे, आप देखो यहाँ पे एल की वैल्यू दी हुई है और टी स्क्वायर कहाँ पे, तो आपको क्या करना पड़ेगा 1.8 का स्क्वायर करना पड़ेगा, समझ रहे हो। तो आ-, आपको बेसिकली क्या करना है यहाँ पे, एल, एल आपका कितना दिख रहा है 80.98, ठीक है। आपको इसको किससे डिवाइड करना है, that is T square, मतलब one point eight, one point eight two into one point eight two, ठीक है। अगर आप ये पूरा कैलकुलेशन करोगे सो आपको, आपको यहाँ पे मिल जाएगा 24.45, ठीक है। सेम आपको इसके लिए भी वही करना है, मतलब 90.95 को डिवाइड करना है one up one point nine seven के स्क्वायर के साथ में, मुझे मिल जाएगा 23.44, ठीक है। और लास्ट आपको क्या करना है, लाइक 100.98 को डिवाइड करना है 2.12 के स्क्वायर के साथ में, ठीक। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 22.48, कितना मिल जाएगा ये 22.48। अब आपको क्या निकालना है, T by sorry L by T square का मीन निकालना है। सो मीन निकालने के लिए क्या करना है आपको, आपको सबको ऐड करने के एक दो तीनों को ऐड करोगे तो आपको 3 से क्या करना है, सबको डिवाइड करना है। यहाँ पे मिल जाएगी 23.43, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको मीन निकल गया। यहाँ पे आपको क्या करना है, so L S is equals to क्या है, 4 into L upon T square का मीन से मल्टीप्लाई करना। तो that is आपको यहाँ पे लगेगा 4 into L upon T square क्या है मीन आपका, तो यहाँ पे आपने निकाला पे 23.443। तो यहाँ पे क्या कर देना है, ट्वेंटी फोर इंटू twenty three point four three से इसको मल्टीप्लाई करना है, का 93.72, ठीक है। हो जाएगा length of the second pendulum L S कितना मिल गया आपको 93.72, ठीक है। मैं आपको रीडिंग दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, आप ये रीडिंग देख सकते हैं।
ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
सो फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा ये एक्टिविटी बहुत ही ईजी था। एक्टिविटी नंबर टू है जो second pendulum पे बेस्ड है और मुझे तो एक्सपेरिमेंट करने में बहुत मज़ा आता है। आपको अगर ये एक्सपेरिमेंट या ये एक्टिविटी आपको अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। इस पर इलेवन ट्वेल्थ physics chemistry से रिलेटेड सारे वीडियोज़ हैं, आप उसको जाइए चेकआउट कीजिए। अगर आपको अच्छा लगा तो उससे हेल्प लीजिए और आपका एक सब्सक्राइबर मेरे लिए काफ़ी मायने रखता है, तो please subscribe this channel. Thank you.